दोस्तों msword के इस अमेजिंग चैप्टर में आप सबका स्वागत है, जहां पर आज हम सीखेंगे इमेज फाइल को टेक्स्ट में कन्वर्ट करना। अब नॉर्मली स्क्रीन पे आप एक इमेज देख पा रहे हो जिसमें कुछ हमारे पास कंटेंट लिखा हुआ है, लेकिन क्योंकि ये टेक्स्ट नहीं है तो हम इसमें कुछ एडिट नहीं कर सकते, ना कोई नया मैटर लिख सकते हैं, ना उसमें कलर, एडिटिंग, फॉर्मेट, ये सब चीजें अप्लाई नहीं कर सकते। तो अगर आपके पास भी कोई इमेज है जिसमें आपका कोई इंपॉर्टेंट डेटा है जिसे आपको फीड करना है, एडिट करना है, करेक्शन करना है, तो आज के इस वीडियो के बाद आप वो चीज़ आसानी से कर पाओगे, क्योंकि ये जो इमेज है इसको हम टेक्स्ट में कन्वर्ट करेंगे, पूरा जो ये डेटा है उसको हम टेक्स्ट में कन्वर्ट करेंगे। सो मेक श्योर कि आप इस वीडियो को पूरा देखें और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो नॉर्मली आ जाते हैं हम अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे और यहाँ पे सबसे पहला काम हमें क्या करना है, जो इस पिक्चर को हमें टेक्स्ट में कन्वर्ट करना है उसे हम इंसर्ट करेंगे इस फाइल में। तो इसके लिए हम सिंपली इंसर्ट वाले ऑप्शन में जाएंगे और यहाँ जाने के बाद आपको जो पिक्चर टूल बार है इस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नॉर्मली जो मेरी फाइल है वो मैंने डेस्कटॉप पे रखी है, तो मैं डेस्कटॉप सेलेक्ट करूंगा और ये जो इमेज है इसको हम सेलेक्ट करेंगे और इंसर्ट करेंगे। इंसर्ट करने के बाद ये इमेज कुछ इस तरीके से ऑन स्क्रीन आ जाती है। आप इसका साइज अपने हिसाब से छोटा बड़ा कर सकते हैं। इसके बाद अगर एडजस्टिंग में आपको इशू आए तो आप रैप टेक्स्ट में जाके इसे इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट कर दो, इससे आपको इसे एडजस्ट करना आसान हो जाएगा। तो हम इसे सिंपली यहाँ पे एडजस्ट कर लेते हैं और अब इसे एडजस्ट करने के बाद हम इसे जो है बिल्कुल एक प्रॉपर फॉर्मेट में यहाँ पे रेडी करेंगे, जिसके लिए हमें करेक्शन ऑप्शन में जाना है और फिर पिक्चर करेक्शन ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, एक ब्राइटनेस, एक कॉन्ट्रास्ट। और इसकी जो ब्राइटनेस है वो हम कर देंगे यहाँ ट्वेंटी परसेंट और जो इसका कॉन्ट्रास्ट है वो हम कर देंगे फाइव परसेंट। हमने ये किया। अब आप देखो आपको ये नहीं लगेगा कि अलग से कोई इमेज है, बिल्कुल इसका पार्ट रेडी हो गया है। लेकिन अभी हमारा काम यहाँ पे खत्म नहीं हुआ। सबसे पहला काम हमें करना है इसे सेव। तो हम इसके लिए फाइल में जाते हैं या फिर ऊपर में भी सेव का ऑप्शन मिल जाता है आपको, आप यहाँ पे सिंपली इसे सेव कर लो। तो हमने इसे सेव एज पे क्लिक किया और ब्राउज कर दिया और मैं इसे डेस्कटॉप पर ही सेव कर लेता हूँ। तो डेस्कटॉप पे गए और मैंने इसका नाम डाल दिया बुक फाइल, मैंने ये लिखा और करने के बाद जो इसका सेव एज टाइप है इसको आपको पीडीएफ करना है। हमने पीडीएफ किया और इसे सेव कर दिया। अब नॉर्मली जो आपकी इमेज है वो पीडीएफ में कन्वर्ट हो चुकी है। अब इसके बाद हमें करना क्या है, हम एक नया पेज ले लेते हैं कंट्रोल एन की मदद से और इसके बाद आपको सिंपली यहाँ पे व्यू वाला जो ऑप्शन है इसमें जाना है। जाने के बाद आपको ऑप्शन मिल जाता है आउटलाइन का, इस पे आप क्लिक करोगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिल रहा है शो डॉक्यूमेंट का, इस पे क्लिक करो। यहाँ पे क्लिक करने के बाद दो ऑप्शन मिलते हैं आपको, एक क्रिएट और एक इंसर्ट। आप इंसर्ट पे क्लिक करो और जो आपकी फाइल है उसे आप इंसर्ट कर लो। हमारी फाइल क्या है, बुक फाइल, हमने सेलेक्ट किया और इसे ओपन कर दिया। ओपन करने के बाद ये कुछ ऐसे नोटिफिकेशन देगा, आप इसे ओके कर दो और फिर आप इसे येस टू ऑल करके ओके कर दो। आप देखेंगे जितना भी कंटेंट उसमें लिखा हुआ था वो सारा का सारा किसमें कन्वर्ट हो गया है, टेक्स्ट में कन्वर्ट हो गया है, नॉर्मल एक एडिटेबल फॉर्मेट में। और यहाँ पे ये बोल सकते हैं कि जो फॉर्मेट था वो यहाँ पे लैप्स हो गया है, क्योंकि कई बार जो इमेज है उसका पिक्सल रेट सही नहीं होता तो उसका जो फॉर्मेट है वो ये कैच नहीं कर पाता। तो फॉर्मेट आप सिंपली अपने हिसाब से एडिट कर सकते हो। फिलहाल हम इसे कॉपी करेंगे, एक नया पेज लेंगे और यहाँ पे इसे पेस्ट कर देंगे।
और आप देखेंगे कि जो कंटेंट उस पर लिखा हुआ था, वो यहाँ पे आ गया बिल्कुल तरीके से। इसके बाद आपका जो भी कंटेंट आप उसे सेलेक्ट करो, उसका जो भी फॉन्ट चेंज करना है कलर चेंज करना है, जैसे वहाँ पे रेड था, हम यहाँ पे कर लेंगे ब्लू हमने ये किया, हमने इसे बीच में रखा, हमें इस पर शेडिंग अप्लाई करनी है, हम यहाँ पे गए। अलग तरीके से जैसे भी आपको करना है, आप इसे कर सकते हो, जो कि ऑन स्क्रीन आप देख पा रहे हो। इसके बाद ये आपका टेक्स्ट है, अगर आपको इसमें कुछ भी डिलीट करना है, जैसे कि मुझे यहाँ पे फ्रेंड डिलीट करना है, और यहाँ पे मुझे लिखना है क्लासमेट तो हमने यहाँ पे क्लासमेट लिख दिया। तो इस तरीके से एक इमेज का जो पूरा डेटा है, वो आप टेक्स्ट में कन्वर्ट कर पाओगे। क्योंकि गाइस अगर आप कहीं पे वर्क कर रहे हो और इमेज में से आपको डेटा कॉपी करना है तो उसे टाइप करने में आपको बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो इस तरीके से आप किसी भी इमेज पे जो भी कंटेंट लिखा हुआ है, उसे आसानी से टेक्स्ट में कन्वर्ट कर सकते हैं। आई होप कि गाइस ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही कमेंट करके अपना फीडबैक ज़रूर दें। Thank you.